हालो फ्रेंट्स वल्कम टू आधर्श्वित्या फ्रेंट्स आपड़े बीकॉम सेंफ फाइव बिजनेस लो मां फॉस्ट इनिट चेज आपड़ू पारतीय करार धारो ए आपड़े स्टार्ट करेल छे एनी पहला आपड़े बे वीडियो अल्रेडी बनाया छे आना भी छे के करार क्वाने क्यावाए छे सम्जुदी क्वाने क्यावाए छे बने वचे तफावत सुचे करार आवशक्तत्व काया छे ओके ए अपड़े बेजिक थोड़ी वाद करेती आजे आपड़े प्रकार आपड़े बाड़े ला छे केवा प्रकार ना छे तो लेट्स टार्ड़े पेल्ला तो करार ना प्रकार क्या छे तो त्रण आधारे एना प्रकार पड़े ला छे बिजुछे अमल करवाना आधार अने त्रीजुछे पालन करवाना आधार आ रिते एना त्रण आधारे प्रकार पड़े ला छे રચનાના આધારે એના 2 પ્રકાર છે એક્તો વયક્ત કરારો અને બીજું છે અવયક્ત અથવાતો ગર્ભિત કરારો एना पचिं अमल करवाना आधारे एना बे प्रकार छे एक तो अमल थाई गय होय तेवा करारो औने अमल थावानों बाकी होय तेवा करारो અને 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 प्रकार छे तो काईदे सर्ना करारू, गेर करारू, रद बातल करारू, बीन अमली करारू, अने रद बातल थवा पात्र करारू आर इतना एनना पांच प्रकार छे अधर कर य तो बेन कराना त्रोंड आधर हे पड़ कर के प्र कार पड़े लाँ葉 के एक सहहाँ पहला तो आपड़े जुईशू के पालन करवाना आधार है एना काया प्रकार पाड़ेला जे तो पालन कड़े शवची पहलू आपड़े आपड़ेलू छे आमा रद बातल करार रद बातल करार कोने केवाई तो जे करार नो अमल कायदा द्वारा न करी शकाए ए रद बातल करार जे अवे काया करारों आपड़े अमल मा न लावी शक्यें केम के करार नी व्याख्यात सुचे के जे समझूतियों आपड़े कायदा द्वारा अमल करावी शक्की एने सुख्यावाई करार रद बातल करार वाटे तमने सुखिदू छे के जे करार नो अमल आपड़े कायदा द्वारा नथी करावी शकता ए रद बातल करार जे अवे एवा तो क्या या करार हसे के जेनों आपने काईदा द्वारा अमल नथी करावी शकता तो एवी घणी बदी सम्झूती हो शके दाखला तरी के कोई शगीर वक्ती छे सगीर साथे कोई पन सम्झूती करवा मावे तो एशु गणा से रधवातल गणा से केम के दरेक वस्तु यहां होई जुए यहां थी कोई पन वस्तु यहां न थी तो एशु गणा से रधवातल करा गवे जेम के आपड़े समर्थ पक्सकार हो शे पच्छी मुक्त के कोई पन दगा थी अधा तो बल जबरी थी योग लागक थी आपड़े सम्मती लिधी होई तो अथवाद पच्छी काई देसानों अवा जेच ए ना होई तो पन एशु गणा से करा रधवातल करार गणा है तो रधवातल करार मां के वहाए के तमारे करार ना जेपन आवैशक ततो छे एमा थी कोई पन प्रकानों आवैशक तत्व न होई बराव एनों अभाव होई तो एसु गणा से पहले थी रधवातल करार गणा रधवातल करार मां बीजो पन एक टोपिक आवेशक शे रधवातल समझूती न जेवाए के रधवातल समझूती कोँ ने के वहाए के दाखला तरीके के पहले थी रधवातल दाखला कतर है के आपड़े दारू आपड़ा गुजरात मा बन छे तो दारू पंध होए तो अने तम्हें एनी समझुती करो बेपक्सकार वचे दारू निया वेचाण नी समझुती अने रदबातल समझुती चे नहीं रदबातल करार मासु वरक्सके के मानेलों के एवी समझुती थाए छे जे सरू आतमा काईदे सर चे बराबर पनद पाचर थी जो एक 11 काईदे सर बनी चती उत्य फॉयाए तो एसु गणा से रदबातल करार गणा है तो रद बातल सम्झूती के जी पहले थी जी रद बातल अने रद बातल करार के जी एक वार करार मा आई गया पछी एमा कोई एक वार सम्झूती थे गया पछी एमा कोई तत्वना अभावने कारण है पराबर एने पार थी रद बातल थाई सकेच तो रद बातल करार कोने केव ये रद बातल करार चे, आ पुछाया चे गनी लार, चलो, ये ना जेवोज एक सब्द तमने आपेलो चे येना प्रकार जेवोज रद बातल थवा पातर करार, तो जे सम्झुती मा एने काईदाद्वारा अमलमा लावानो विकल्प एक ये वधू पक्ष ने मलतो होए, पन ब વ्यर्थ ઠरावी શकाय એ બો કरार થ્વા તો રદ બાતલ થવા પાતરહ કरार છે બેવે એવી તો કેવી સમઝૂતી હોય के एमा कि तमने कि देलू छे के आ सम्झूती जेपण थाई छे बे पक्सकारों वच्चे जे सम्झूती थाई छे एनो अमल जेछे ने एक फक्सकार उपर आधारी थोये जे बिजा पक्सकार नी एमा सम्मतिनी जरूर पड़ती ना थी य है कि आ सम्मने कि देलेऊ चे के आमल माँ लावान विकल्प एक या वदँ पक्सुने मणतो है पड़े बीजा पक्सकार ने एनो विकल्प मणतो मनतो नथी तो यह कराया करार गणा रद बातल थावा पात्र गड़ाए बराबर अवे आमा के हुआ छे के जे करार मां तमारे फक्त एक पक्षकानी मर्जी हुआ तोज थाई शके परन्तु बीजा पक्षकानी इच्छानी तेना पर कोई असन न थाए त्यारे ती रद बातल थावा पात्र करार छे दाकला दर्य के कोई पक्षकानी तमें सम्वति दगा थी लिदी छे त्यारे इस सामेवड़ा पक्षकार उपर आधारी थाई जय के एने करार नो अथा तो सम्जुती न अमल लावों चैना थायक्त जाए जैंड के सम्जुती न अमल लावो के न लावों तो या प्राका न सम्जुती सवातित फार्यकोके करार गणाए बराव के ए सम्झूती ए करार अबल मा आवी पड़ सके और न पण आवी चके ओके अवे एना गणा भधा काराण होई शके कि अमें बल जबरी थी अयोके लागवा थी दगा थी के कैर जुवात थी आवी रिते सम्मती लिधी होई पाछळ ती ए ना पाड़े ए काम करवानू तो पण ए रद बातल थावा पातर करार चे पछी मानिलो के एक पक्सकार पोता न वचननू सम्पून रिते पालन करवानू जहरे कोई एक पक्सकार पोता न वचन जे अणे आपी छे ए पाछळ ती पालन करवानू ना पाड़े तो ए पण शुँ गणा से रद बातल थावा पातर पती मानिलो के एक क्सकार आमूंग निश्चीद मुद्धत मां आमूं काम करसे अनने जो ते निश्चीद मुद्ध ते काम न करी शके, तो ते वचनलेना सामा पक्सकार नी मर्जुई थी करार रद बातल थवा पातर छे एने किदू है कि हुँ आ काम निश्चीत समय मा करी देश, और ए जो काम ना करे तो सामे वाडा पक्सकार उपर आतारीच छे करार रद करो अथ्वा तो चालू राखो एक पक्सकार नी मर्जुई पर आतारीच छे कि एक करार समपून थसे अमल मा आवसे अथवा ना पणावे तो रद बातल करार अने रद बातल थवा पातर करार ए बनने मा फरक छे गणिवार एनो तमारे ताफा वत्मण पुछाई जाए जए जए लो एना पछी आवे छे 11 काईदेशर करार अवे 11 काईदेशर करार को ने केवा है तो जे करार भारत मां अमल मां होए एवा कोई काईदानी विरुद्ध होए अथवा जे करार नो उद्देश काईदा थी प्रती बंदित होए तेने 11 काईदेशर करार कहे छे जम के तमारे कोईपन सगीर साथे करार करो छो पड़ा गयार काय देसर करारो रत बातल छे परंथु बदा रत बातल करारो गयार काय देसर नथी केम के जो सगीर साथ हे कोई पन प्रकानों करार थाये तो रद वातल छे परन्तु ये 11 काईदेसर न थी पड़ अमुक जे करारों होये जे पहले थी 11 काईदेसर रज होये तो एसु गणा से रद वातल अच्छे जेम के आपड़े हमना उदारणा आपड़े गुज्यात मां दारू बंदी छे तो ए समझूती सु जे तमारी 11 काईदेसर अच्छे पहले थी एने अम्मल मां लावी सक्षोज नहीं तम्हे तो एसु गणा से रद वातल अच्छे एले एउँ बने के बदा जे 11 काईदेसर करा दाखला दरी के कोई व्यक्ती जे चे बिजी व्यक्ती वासे जुगार अवा माटे पैसाल ले चे तो हवे जुगार जे चे ए इसुचे रद बातल चे मेरा पण सामे वाड़ों व्यक्ती जैने एने के आनुसंगीक जे करारों थायाए छे बेराब एने संकड़ाला कोई पन आनुसंगीक करार थायला चे ए रद बातल ना पण होए पछी एवबनी सके के कोई 11 काईदेसर करार मा जे पड़ आनुसंगीक करारों जे छे बेराब एसुचे रद बातल होए धाकला तरे के दुश्मन देश पासे तीन माल ले तो होए नेने पैसा आपपाना होए तो एसुगणा से 11 काईदेसर करार जे छे पहले थी रद बातल होए अथवा तो जे करार नों देश काईदा थी प्रती बंदीद होए तेने 11 काईदेसर करार कहे छे पड़े मा तमारे नियम याद रखवा पड़ छे के 11 काईदेसर करारों रद बातल छे परतो बताज रद बातल करारों 11 काईदेसर होने चे पहले थी चकेみ जोंके अपड़े उधारण मना समझाए जले एना बजी तमने आप एलू छे बीन अमली करार बीन अमली करार कोने के वहाए के जे करार मां काईदेसर ना करार नी बढ़ी आविशक सरों तोनु पालन्थतु हुआ परन्थ कोई टेक्निक आवि न सकाए तो तैने बीन अमली करार कहे छे जे करार पहले थी काईदेसर च्याज तक ला दरीके करार बाटने जे पन आवशक ततों जे बद्धा जे ततु है ना मा होई पन कोई टेक्निकल खामी ना काना आथ दाखला तरीके यहने कोई चेगिया नौजरुने करावानियों, स्टेंप लगाडवानों होए, बाव अ तकलाुने करीके अंभुग करालेवा हुए क्लिभुगुध ने लेखिता लगुद, लुगित माना होए तो यह ने कोई ट्येकनिकल खामीना काराणए जो एक करार अमल मा न आवी सकतो होई तो एने सु कहवाई बिन अमली करार कहवाई तो आर इतना एना प्रकार आता काया काया प्रकार से पालन करवाना आदा है रद बातल करार, रद बातल थवा पात्र करार एना पच्छी चे 11 काईदेसर करार अनने 2 अमले करार एना पच्छी आपणे जुई अमल करवाना आधार तो अमल करवाना आधार एना bëh प्रकार अपडे जुयाता पहल हो तो अमल थई गयो होए तेवा करार इले निश्पादीत करार होई पोता ने Meos वहाँ करामिक पोतार में उस फर निश्पादीत करार निश्पादीत करार अमल थवानों बाकी होए तेवा करारों ये निश्पाद़ने ज़त contagis करआर पोताने जबाल सथ औरbie 어떻게 दो काणर harvest तेवा करान ने निश्पा दनिये करार कहे जे निश्पा दित करार हो बन्ने पक्सकार हो पोता ने जवाबदारी पूरी कर दिदी जे अने आमा बाकी होए बन्ने पक्सकार हो ने तो एने सुखवा है निश्पा दनिये करार अब मा पण बप्रकारशिक है, एकतों, 10 पक्षिय करार और 20 पक्षिय करलज राप 1 पक्षिय करलगे भर कोसे कि यारे कोई करल थार टहाँ, नी मिममु है, नी पक्षिय करल रहे पैज हो ऊंते लिकलिभास दोत करकार, नी 1 पक्षिय करकार है तो एक पक्षकार ये तो पोता नी जवाबदारी पूरी करी छे पड़ बीजा पक्षकार ये पईसा आपवाना बाकी हुए तो ये जहारे बनने पक्षकारों पोता नी जवाबदारी अदा करवानी बाकी हुए त्यारे तैने जवाबदारी जेशे अधा करवानी बाकी छे तो आजे आपने बे प्रकार ना जोया तमने एक तो पालन करवाना आधार येना चार प्रकार छे रद बातल करार, रद बातल थवा पात्र करार, 11 काईदेसर करार अने बीन अमली करार वीजु आपने जो अमल करवाना आधार येना मैं जे चे बे प्रकार छे अने वीजा अमल थवाना बाकी होई एना आधार ये पन बे प्रकार छे तो आज जे क्वेस्चन जे नामारी एक् जो तमने कोई पर टॉपिक मां कन्फीजन छे तो अधर में पूछी सको जो ओके थैंक यू सो मच